Hello everyone, welcome back to my channel. त्योहारों का समय चल रहा है और हम सोचते हैं कि क्या ऐसा कोई मिठाई है जो बहुत आसानी से बहुत ही डिलीशियस बने। तो उसके लिए मैं ये स्पेशल रेसिपी लेकर आई हूँ मिठाई का। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एक कढ़ाई ली हूँ, कढ़ाई के अंदर आधा लीटर फुल क्रीम दूध डाल दूँगी और इस दूध को मुझे पूरा पकाना है तो इसके वजह से मैं इसको दूसरे फ्लेम के ऊपर रख देती हूँ। गैस का फ्लेम मीडियम से लो की तरफ़ करके और बीच में चलाते भी रहूँगी और इसको दूसरे फ्लेम में रख देती हूँ। और दूसरा पैन ली हूँ, दूसरे पैन के अंदर यहाँ पे मैं बुफेलो मिल्क ली हूँ, आप कोई भी फुल क्रीम भी ले सकते हैं। बॉयल आने के बाद से मैं एक कप के अंदर विनेगर डाल दी हूँ। विनेगर डालने के बाद से थोड़ा थोड़ा दूध के अंदर डाल दी और ये दूध एकदम अच्छे तरीके से फट जाएगा। इस दूध का छेना अलग हो जाएगा। जब ये प्रॉपर तरीके से फट जाएगा तो मैं इसका छेना अलग कर लूँगी, पानी अलग कर लूँगी। दूध एकदम परफेक्ट तरीके से फट चुका है और यहाँ पे मैं एक सूती कपड़ा ली हूँ। सूती कपड़े को एक पतीले के ऊपर रख दी हूँ जिससे कि इसको छानना बहुत आसान हो जाएगा। और उसके ऊपर से मैं ये फटा हुआ दूध इसके ऊपर डाल दूँ और छेना का एक अच्छे से पोटली बनाऊँगी। लेकिन उसके पहले मुझे ये छेना पानी से धुलना पड़ेगा जिससे कि इसके अंदर जो विनेगर वाला खट्टापन है वो अलग हो जाएगा। तो इसके अंदर कोई खट्टापन नहीं रहेगा, इसके अंदर जो छेना का अपना टेस्ट होता है वो बस रहेगा। तो इसको अच्छे से धुल लेने के बाद से तीन चार पानी धुली हूँ और इसको मैं गोल गोल करके हाथ से प्रेस कर दूँगी जिससे कि एक्स्ट्रा पानी इसके अंदर निकल जाएगा। और इस तरीके से पोटली बना दूँगी और इसके ऊपर भारी कप कुछ वज़न वाला रख दूँगी और उसके बाद से मैं इसको साइड में रखती हूँ। यहाँ पे जो आधा लीटर दूध था इसको देखिए ये बॉयल हो रहा है और इसकी क्वांटिटी कम हो रही है। तब तक मैं यहाँ पे कुछ ड्राई फ्रूट्स कट कर ले रही हूँ। जो आपके पास ड्राई फ्रूट्स हो उसका इस्तेमाल कर सकते हैं अपने पसंद के अकॉर्डिंग। इसको मैं गार्निशिंग के लिए कर रही हूँ और यहाँ पे जो जो छेना है उसका पानी एकदम अच्छे से निकल गया है और पानी निकलने के बाद से इसको हाथ से मैं मैश दूँगी। बहुत ज़्यादा इसको मैसना नहीं रहता है, हल्का सा क्रम्बल कर देना है। और उसके बाद से मैं ये यहाँ पे जो आधा लीटर का दूध कढ़ाई के अंदर गर्म कर रही थी उसका क्वांटिटी कम हो गया है और गाढ़ा भी हो गया है। तो इसके अंदर मैं थोड़ा सा इलायची पाउडर डालूँगी। अगर इलायची पाउडर नहीं है तो आप इसको कूट के भी डाल सकते हैं। इसको मिक्स करूँगी और टेस्ट के अकॉर्डिंग इसके अंदर चीनी डाल दूँगी। चीनी डालने के बाद से थोड़ी देर और इसको मतलब चला दूँगी और चलाने के बाद से जब ये एकदम अच्छे से गाढ़ा हो जाएगा उसके बाद से मैं इसके अंदर जो छेना हाथ से मैश करके रखी थी साइड में उसको डाल दूँगी।
छेना डालने के बाद से इसको अच्छे से मिक्स कर दूँगी। गैस का फ्लेम मीडियम से लो की तरफ़ रखना है। गैस का फ्लेम हाई बिल्कुल नहीं करना है, नहीं तो ये पतीले में चिपक जाएगा। और कलाकंद बनाते टाइम यही चीज़ सबसे इम्पोर्टेंट होता है कि इसको पतीले पे चिपकना नहीं चाहिए। थोड़ा सा लास्ट मोमेंट में ही थोड़ा सा सावधानी देना रहता है। और ये जब अच्छे से मिक्स हो जाएगा, थोड़ा गाढ़ा हो जाएगा तो इस तरीके से आपके पास कोई कंटेनर हो या फिर आ, कोई प्लेट वगैरह हो उस पर आप घी से गार्निशिंग कर दें और अच्छे से चारों तरफ़ घी लगाने के बाद से ये जो कलाकंद का टेक्सचर था, डो था, उसको इसके अंदर डाल देना है। डालने के बाद से इसको टैप टैप कर दूँगी ताकि जो एक्स्ट्रा बबल वगैरह कुछ भी हो वो एकदम परफेक्ट तरीके से फिट हो जाए और हाथ से भी प्रेस कर दे रही हूँ। प्रेस करने के बाद से मैं ऊपर से ड्राई फ्रूट लगा दूँगी। ड्राई फ्रूट्स लगाने गार्निशिंग कर दूँगी और उसके बाद से मैं इसको आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख दूँगी। फ्रिज में रखने के बाद से ये थोड़ा सा टाइट हो जाएगा और ये केसर ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो डालिए, अदरवाइज़ स्किप भी कर सकते हैं। और उसके बाद से मैं इसको अब फ्रिज में रखने जा रही हूँ। आधा घंटा के लिए इसको फ्रिज में रखूँगी और फ्रिज में रखने के बाद से फिर मैं निकालूँगी और इसको इक्वल से स्क्वायर शेप में इसको कट कर लूँगी। आप अपने पसंद के अकॉर्डिंग भी शेप दे सकते हैं, बट कलाकंद जो होता है वो स्क्वायर स्क्वायर शेप में ही होता है। और इसको कट करने के बाद से इसको मैं सर्व करूँगी। अगर आपको ये कलाकंद वाली रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना नहीं भूलिएगा। वीडियो पसंद आए तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो के लास्ट तक बने रहने के लिए थैंक यू सो मच. ये कलाकंद अब सर्विंग प्लेट में जाने के लिए तैयार हो चुका है। इसको सर्विंग प्लेट में निकाल देती हूँ और आपके वहाँ आपके अपने घर वालों को और मेहमानों को ये रेसिपी खिलाइए, उनको बहुत ही पसंद आएगा। स्पेशली जो शुगर के पेशेंट होते हैं वो भी ये खा सकते हैं, क्योंकि ये मिठाई बहुत ही हल्का और मीठा होता है।